Transmitted का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Transmitted का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे ट्रांसमिट किया गया हो या जो ट्रांसमिट किया जा चुका हो उसे हम एडजेक्टिव के रूप में Transmitted कह सकते हैं। इसके अलावा Transmitted जो है वो ट्रांसमिट का past tense और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि ट्रांसमिट की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Transmitted. और ट्रांसमिट का अर्थ होता है देना, कहना, बताना, भेजना, पहुंचाना, फैलाना, कहलवाना, सौंपना, दे देना, प्रेषित करना, हस्तांतरित करना, प्रसारित करना, संचारित करना या पारेषित करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मलेरिया मच्छरों द्वारा फैलता है तो आप कहेंगे malaria is transmitted by mosquitoes, malaria is transmitted by mosquitoes. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने हमें रिपोर्ट भेज दी है तो आप कहेंगे he has transmitted the report to us, he has transmitted the report to us.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।